सबने इंडियन टूभर में आप सभी का स्वाज़त है तो आज मै बनाओगी कडाई पनी तो चलिए बनाते हैं कडाई पनी तो कडाई पनी बनाने के लिए सबसे पहले मेरें कडाई रख्ये गेस पर और गेस को कडाई हमने आँ इस नहीं को हल्काác गरम देना है और इस इसमें कुछ खड़ी अजैस डाल थैस नहां है कैओश्ट करना है कड़ाई मेरी हल्की सी गरम हो चुक है इसमें इलिया एक से घर्ण चमच गणा धनिया इसको डाल देते हैं कड़i में 557 कालि विर्छ लिये है मैंने और यह दो से तीन लाल मेच साबत और आदा चम्मच लिया है मैंने जीरा इन सब को हमें अच्छे से फ्राई करना है इनका कलर चेंज होने तक हमें फ्राई करना है तो यह देखिए हमारे कुछ खड़े मसाले फ्राई हो चुक है कलर भी इनका चेंज हो चुका है का ie haha इसको हलके से Karma के चलाना देखिये मेरे मसाले फ्राइब खुर्आ हो चुके एक देखिये मसाले मेरे फ्राइब हो चुके गैस को हम बंत कर देते और मसालो को बाहर निकाल लेते है अबी थोड़ा सा मभाइधा क्वाल ठंडा करेंगे पिर हम जांद के जार में डाल के तदरा सा पीसेंगे यह यह हम मेक्सी के जार में डाल के पीस लेते हैं मैरे मसाले को कुछ क्या ददरा सा पीसette में प्लाइड़ गै smallest class पनीर नेुकर कट कर लेते हैं ये मेरे डाइसो ग्राम पनीर लिया है पनीर मैं अच्छ साब्जे म पनीर को हम अच्छ से कट कर ली डे हैं एक सिमला मिर्च एक बढ़ाय प्याच एक टमातर थोड़े से वे Jason तो िसके में अदर काकर लिया है मेरा 1-2 कहड़ी हरी मिर्च काटी है है ने 2 प्यास को बारी काट लिया है यह दो टमाटर यह मेरा एक राइस ग्राम पनी तो चलिए पहले हम सबजीयों को फ्राई कर लेते हैं कैस मैंने ओन कर दिया कड़ाई मैंने वह वाली रख दिया कड़ी में भी हम डालेंगे ओयल, थोड़ा सा ओयल डालना है, ओयल को हलका सा वारम होने देते हैं, अहीं मेरी गर्म हो चुकी है, तो इसमें मैं डालूंगी, ये कटी होई, बड़ी बड़ी प्याज, सिल्ला वेच, हमको हुआ, राय करना है, हमें ये हलिका हलिका सॉप्ट करना है, ये हरी हुए, और ये अग्रपी लच्छे, और ये समाता है, सजबियों का हलका हलका समय कला चेंट करना है, तो ये रेखिये, मेरी सब्जियों हलका की प्राइब हो चुकी है, पलर भी इनका हलका का चेंट हो चुका है, तो इसमें सब्जियों को बाहर निकाल लेते हैं, कड़ाई में हम अपने पनीर को भी हलका सा फ्राइब कर लेते हैं, पनीर को भी हम हलका सा फ्राइब कर लेते हैं, ये देखिये, पनीर को आराम से करना पनीर को सूप में निकाल लेते हैं, तो ये देखिये, मेरा पनीर प्राइब हो चुका हलका सा और गयस को मैं बन कर देते हैं, पनीर को भी हम बाहर निकाल लेते हैं, तो फ्रेंस देखिये मैंने कड़ाई फिर से रख दिया, कड़ाई मेरी फिर से गरम हो रही है, अब इसमें डालूंगे ओल, और आप बनाएगे हैं, कड़ाई पनीर, ओयल को अच्छे से गरम होने देते हैं, देखिये फ्रेंस, कड़ाई मेरी गरम हो चुकी है, तो हम इसमें पहले डालेंगे ये बड़ी इलाइची, खड़े मसाले मेने अलग पीस रखे हैं, और ये डालूंगे मैं प्यार, और प् अच्छे से प्राइब करेंगे तो हम इसे बड़ी रहना है, तो ये देखिये मेरी प्याज अच्छे से प्राइब हो चुकी है, तो प्याज तेल भी बाहर होने लगाया, अब इसमें डालूंगे मैं एक जमच अद्रग लैसुन का फेज, और यसे भी हम अच्छे से मिलाए अच्छे से मसालों को मिलाएं, और यसे प्राइब होने रहते हैं, दो मिनाटकी लिए, अब आदा चमच हल्दी पावडर, एक चमच धनिया पावडर, तोड़ी सी लाल मिर्च और इनको हम अच्छे से मसालों को मिलाएं, अब इसमें डालों को मिलाएं, यह कटी हुए टमाटर, यह मैंने बार, इक तो टमाटर काट लेए थे, यह को डाल जटे हैं, और तमाटर को डालके इसे आख़े सम लिक्स कराएं, मसाले में, तो तमाटर डाले हैं तो इसमें नमक डालते हैं एक चुम्मे डाले हैं इसमें नमक नमक आप अबने स्वाद के अनसर डाल सकते हैं नमक से तमाटर हमारे जल्दी गल जाते हैं तमाटर को भी हम पकने देते हैं थोड़ी देर के लिए मसाले के साथ तो यह देखेए वे टमाटा बल चूती है तो इन में डाले हम और थोड़े से मसाले ये लिए मैंने एक चम्मच कशोरी लाल मेंच कलर वाली जो होती है तोड़ा सा लिया मैंने गरम मसाला और एक से डेड़ चम्मच लिया है ये मैंने कढ़ाई पनीज मसाला तो भी मैं दाल देते हैं और इस मसाला को अच्छे से विक्स परते है निए थोड़ी देर और पपने देते हैं अच्छे जब तक मारा मसाला तेल बाहर नहीं छोड़ देता जब खुट मेंसे पकने देते हैं इसमें डालें थोड़ी सी कशूरी नेती है, इसे बहुत अच्छी पशूरी आती है, टेश बी अच्छा हो जाता है, अब इसमें डालें में थोड़ी सी मलाईए, आप मलाई डाल सकते हैं अगर आपकी अमध्य है आप ना भी डाल सकते ही और सबाघा मलाई को टाल गाया है अच्छे तो यह देखें मेरा मुसाल अच्छे से व्यू चुका है और देखे तेव भी बाहर हो चुका है मसाले से ये देखिए, अब इस में डालो हूँडे, जोकी मैने ने फ्राई कर रखी थी कब्रत्रांतो डाल देखें हैं मैं अजिताइ मोडे नियुकर ट़् capable डाली तहोड़ी टोड़ा दालो खळाया आे में अच्छा में कडाई की trapped अब इसमें डादूंगे में ये पनीर को मैंने फिराई के रखा था पनीर को मैं आराम से डालाएं और इसे भी भी हल्के हाथ से मिलाएं अब डालोगी में ये जो मैंने खड़ी मसाले भूंके पीसके रखेते हैं इन्हें डालोगी उपर से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इन्हें डालने से और इन्हें हमें अच्छे से मिलाना है तो ये देखे फ्रैंस मेरा कढ़ाई पनी बनके हो गया तैयार कितना अच्छा कलर आया है ये देखिए यम्मी यम्मी सा तो उपर से डाल देती हुए ये अध्रक हरी मेच के लच्छे वही ने डालके भी हल्के हाथ से मिक्स करना है ये देखिए मेरा यम्मी सा कढ़ाई पनीर बनके हो गया तैयार देखिए फ्रेंस मेरा पनीर कढ़ाई बनके हो गया तैयार ये देखिए एच्छे से और गैस पहूं कर देते हैं पन और सब्जी को कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं एक बावल में तो यह देखिए सबजी को मैं बाहर निगाल लेती हूं तो यह देखिए फ्रेंज मेरा यम्मी सा टेस्टी सा साही कड़ाई पनीर बनके हो गया तहिया यह देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसे आप पूड़ी पराठे रोटी किसी के साथ हम भा सकते हैं बहुत अच्छा लगता घाने में तो चलिए तो देखिए फ्रेंज मेरा कड़ाई पनीर यम्मी सा टेस्टी सा बनके हो गया तहिया अब भी एक बर मेरे तरीक से ट्राइ करिए पनीर अगर मेरी यह रेसेपी आपको अच्छे लगे तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करिए लाइक, सेर, कमेंट करना ना भूलें फिर मेरेते हैं एक और रेसेपी के साथ अब तक के लिए बाई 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 करें